वेल्कुम तू दो चैनल गाइज आपको इस चैनल में स्वागत है तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे टैनिस की कुछ सिंपर रूल्स के बारे में और जो ओर्ट की मुवमेंट होती है से रेट कैसे फ्लक्ट्ट करता है तो कुछ बेसिक आइडिया और कुछ कॉंसेप् रिगार्डिंग तो स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट करने से पहले अगर आप टैनिस टेडिंग करते हैं तो आपको पहले कुछ बेसिक रूल्स पता होने चाहिए पहले स्टार्ट में हम वही बेसिक रूल्स के बाले में थोड़ी बात करते हैं और अगर आप बिल्कु इ और ये बिगनर के लिए बहुत informative होने वाला है तो like most of the matches most of the games are of three sets तो जातर जो game होते हैं वो हमारे तीन sets में चलते हैं टैनिस में और जो साल में कुछ पाँ चार जो होते हैं जो हमारे सिफ ग्रेंड स्लम चलते हैं जो पाँच सेट के होते हैं पर जो mainly हमारे tennis matches चलते हैं वो होते हैं तीन sets के अब second है how a game और set is one कोई player एक game को और एक set को कैसे जीता है तो एक game के बाद करें तो सबसे पहले उसको 40 point तक पहुँचने पढ़ता है उसके बाद अगर एक point वो और अचीव करता है तो उस game को वो जीत जाते है उस game को वो जीत जाता है player और अगर दोनों के 40-40 हो गए तो अगला पॉइ point होता है उसके बाद अगर वो advantage के बाद एक और point जीता है तो वो एक game completely जीत जाता है और वैसी set का है दोनों को जो दोनों में से जो पहले 6 points अचीव करेगा वो वो वाला set जीत जाएगा अगर दोनों के वैसी अगर 6-6-6 और 6 दोनों के game जीत जाते है तो उसके बाद time break होता है और उसमें जो जीता है वो set को win कर लेता है अब next is अगर tennis trading करने से पहले आपको जो प्लेयर के पर trade कर अचार है उन दोनों के आपको ranking पता नहीं चीए उनकी ranking क्या है ऐसे ATP का है तो उसकी ATP की ranking क्या है WTA का तो है उसकी ranking क्या है तो आपको पता होना चीए उससे आप idea लगा सकते हो और प्लेयर की कैसी strength आपको पता चल जाएगा और भी simple rules से ऐसे आपको पता होना चीए कि time break कैसे चलता है या आपको पता होना चीए क्योंकि time break बहुत important होता है अगर चाह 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 पर एक set पहुत जाता है उसके बाद time break होता है आपको पता हूंचे कैसे smith scoring होती है जैसे पहला कोई एक अगर प्लेयर यह सर्व कर रहा है तो पहले वह एक सर्व करेगा जो अपोजेटर को सके बाद continuous दो सर्व करता है फिर अगे अगे जो टैनिस जो प्लेयर होता है दो सर्व करता है ऐसी जब तक है साथ प्लेयर जो पहले उस टाइब रेक में अचीव कर लेता है साथ पॉइंट वह जीच जाता है अगर वैसी फिर से साथ हो गए तो दो उसके बाद दो पॉइंट का गैप होना चाहिए में इस तरह से टाइब रेक होता है जात दक से तो और फिफ चीज है यू मस्ट नो सिंपल टर्म लाइग फॉल्ट एस आपको सिंपल टर्म पता होनाई चीए जो कमेंटेटर बोलता है एस फॉल्ट लैट तो आपको सिंपल पता होनाई चीए स्कोरिं कैसे बढ़ करते जीरो फिफटी इन 15 30 जो वहाँ पर गे थोड़े पहले टैनिस मेंच की प्रेक्टिस कर लिजें कैसे जलता है aux अब है importance of break and serve तो tennis का service और जब break राता है तो इसका बहुत importance होता है अगर serve जो होती है और break हो जाज़े तो बहुत odds का हमें movement देखने को मिलता है तो तो इन रूआ लुझे र हाना अव्रोए उतलम स्येक्ट मारेँ यह चार ओपोड़न दया एकर कोई ग्रेस्पंटीद तो उस समय बहुत कंधे डिवारने से बैट से प्लेयर के Baldi聊 आप गोसे पिलीकर लिट्साए पी निए अग बयुद्से जादव में आगे चालाया कोई लिट्से चरण अगे बेसे आपने प्लेए तो इस चीम जीटने मेरा कि दो गीम जीता है यह जो चार गीम जीटündर की को सब्सक्जा descri billion अब है how the odds pricing works in tennis और जो pricing हो कैसे work करते है tennis में so if the price of one player increases then the price of other player will decrease simultaneously तो इस simple rule जैसे cricket में होता है अगर एक player का odds का जो rate होता है वा कम होने लगता है तो दूसरे player का वैसी rate होता है वा बढ़ने लगता है जैसे अगर कोई player है है उसका rate 20 बहुच है दूसरे का तो six point कुछ होगा अगर उसका और कम 1.10 बहुच है तो उसका 10 के उपर बहुच जाएगा तो यह simple rule है if the starting rate of a players are close to that odds to like 1.7 1.2.04 तो अगर कोई player के starting price player है और player B के यह है कि player A का 1.97 है और दूसरे player का जो है वह है 2.04 तो से पतलता है कि दोनों player है वह आपस में मतलब ऐसा उनको market is समझ रहे हैं कि उनकी strength लगबग बराबर है मतलब यह मैच थोड़ा close होने आला इस टाप से जो odds होते है वो decrease होते है तो obviously जो जीतने के chances होते है वो जादा होने लग जाते है वैसी अगर odds के player जो है उस player के अगर odds increase होन लग जाए तो उसके charges जीतने के कव होन लगता है basic चीज है तो आपको rate को देखे क्या समझ रहे कोशिच करने चाहिए what you have to do so give a close look at the starting price of a player and see how the pricing changes as a match progressive तो आपको जो starting price of player की उसको अच्छे से देख लना हो कितनी थी और ऐसे जब game progress करता है पड़ते रहते तो आपको जो pricing movement आता है उसको आपको कहीं पर देख लना है कि कैसे movement हो रहा है अगर पहला set कोई दूसर player जीत गया एक player का rate है माननीजे आपर example देखके बताता हूं माननी जब पहला set हमारा rublev जीत जाता है तो इस case में mostly जो rate है 1.9 के आसपास से rate पहुच जाएगा और अगर second sack जो नुवाग जोकुविच दुबारा जीत जाता है तो जो rate होगा वो इसी के आसपास जाएगा जो उसके starting price में rate था जैसे 1.36 था starting price तो भी उसके आसपास ही जाएगा जैसे 1.4 कुछ हो गया तो 1.3 के आसपास ही होगा है वो rate तो आप यह tennis में ध्यान रखेंगे जो जो rate होता है वो दुबारा अपनी starting price में आता है अगर जो mostly अगर पहले set के बाद दूसा जो पहले जो set में हार गया था जीत जाता है तो mostly उसके आसपास ही rate रहता है अगर market को जादा over reaction नहीं लगा तो अब ऐसे और example दे रहे है इसे नडाल और मेडविदेव का example है इसे नडाल और मेडविदेव के यह आला rate को पता देखके पता रहता है कि दोनों प्लियर आपस में equal strength के हैं और वैसी कैरोलीन गार्षी और मार्टिन कोवा को इस जो ओर्ट्स दे रहे हैं पर 1.9 और 1.20 गार्षी आके और मार्टिन कोवा के 6.2 और 6.6 तो इसको देखके यह पता चलता है कि जो कैरोलीन गार्षी है इस मैच को जीतने के बहुत हाई chances है यूदि रेट को देखके आप पता करना चाहिए और अगर दूसरा सेट गार्षी दुबारा जीत गई तो यह रेट दुबारा 1.19 1.20 के आसपास ही हो जाएगा 1.24 के आसपास ही रहेगा तो आपको इस जान रखने हैं जो टैनिस में जो रेट होता है आपने दुबारा स्टार्टिंग मैच के अगर दूसरा स करके पता सकते हैं और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं तो तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें तब तक के लिए गूडबाई थैंक यू करें तो